अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to Ashma's kitchen. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पोहे की रेसिपी, जो बहुत जल्दी बन जाती है और हम इसे बहुत एंजॉय करते हैं और टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो आप अफ्तारी में भी अगर इसे बनाएं तो कुछ ही देर पहले आप बनाएंगे और गर्मा गर्म आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हुए हैं एक बोल में हमने तीन कप पोहे ले लिए हैं। अब हम इन्हें धो लेंगे। तो इसमें हमने पानी डाला है। पानी डाल के आप इसको थोड़ा सा बस चला लें और स्ट्रेनर की हेल्प से इसका पानी निकाल दें। कुछ लोग इसे डायरेक्ट स्ट्रेनर में धोते हैं, उससे इतनी अच्छी तरह गंदगी नहीं निकलती है। आप इसको हटाकर देखेंगे तो ये देखें, आप देख सकते हैं कि पानी बहुत गंदा हो जाता है। तो इसको आप कटोरे में डाल के या बड़े बर्तन में डाल के ऐसे करके धोएं तो आपकी सारी जो गंदगी रहेगी वो निकल जाएगी। और अब हमने एक परात में पोहे फैला लिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, और आधी चम्मच मिर्ची, लाल मिर्ची पाउडर। आप चाहें तो आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और हमने यहाँ पर एक चम्मच शक्कर डाल दी है भर के, और हमने यहाँ पे डाला हुआ है नींबू का रस। तो यहाँ पर हमने एक नींबू का रस डाला है। ये सब चीज़ें डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से करछुल की हेल्प से मिला लेंगे ताकि जो भी हमने सब डाला है वो सभी पोहों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। यहीं पर आपको फिर आंच में भी इतने अच्छे से मिक्स नहीं करना पड़ेगा। अगर आप इसको यहीं पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे वो धीरे धीरे अपने अंदर सारे मसाले का टेस्ट पोहे जो हैं एब्जॉर्ब कर लेंगे और पोहे बहुत टेस्टी बनेंगे। तो इसी तरह से आप भी सारे मसाले डाल के रख लें और इनको इस तरह से मिक्स कर लेंगे तो पोहे बहुत जल्दी बनते हैं और बहुत टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए सब चीज़ें हमने मिला ली और मिलाने के बाद अगर आप इस तरह से उछालेंगे तो और अच्छी तरीके से वो पूरा परफेक्टली मिल जाएगा। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे रिफाइंड ऑयल और सबसे पहले थोड़ी सी मूंगफली फ्राई कर लेंगे। मूंगफली फ्राई कर लीजिए, ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे हम इसे, और बस इसको अब हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बोल में मूंगफली निकाल कर अलग रख ली हैं। अब जब आपकी मूंगफली निकल जाए तो बचे हुए तेल में हम डाल देंगे आधी चम्मच ज़ीरा, चौथाई चम्मच राई, और इसको थोड़ा सा क्रैकल होने दें। हमने डाल दी चार पाँच हरी मिर्ची बड़ी बड़ी कट करके। आप चाहें तो छोटी भी कट कर सकते हैं, पर यहाँ पर हमने बड़ी कट करके डाली है। और ये है एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे हमने कट कर लिया था बारीक, और अब हम इसमें डाल देंगे और इसको फ्राई कर लेंगे।
पोहे में भी आप अपने मनपसंद की वेजीज डाल सकते हैं, आप चाहें तो आलू वगैरह भी डाल सकते हैं, बट अब यहाँ पे हमने बहुत इसको सिंपल एंड ईजी रखा है, तो कुछ ही वेजीज़ के साथ हम इसे बना रहे हैं। प्याज जब आपकी ट्रांसलूसेंट हो जाए तो इसे हम दो टमाटर डाल देंगे कट करके और इसको भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि टमाटर हल्का सा गल जाए। तो यहाँ पर चलाते हुए, और हमने इसमें अब नमक डाल दिया है तो नमक डलते ही ये थोड़ा सा जल्दी गल जाएगा। बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद ही हमें इसमें ट्रांसफ़र कर देने हैं पोहे जो हमने पहले से तैयार करके रख लिए थे। अब ये जो मसाले हमने ये जो वेजीज इसमें डाली हैं इसके साथ पोहों को चलाकर आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें और इन्हें ढक कर रख दें। और अब हम खोल कर देख सकते हैं तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में पोहे, कलर भी एकदम परफेक्ट आया है। अब यहाँ पर हम इसमें मिला देंगे थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और धनिया डालने के बाद इन्हें अच्छी तरह से चला लेंगे। मतलब देखने ही, देखते ही इसका खाने का मन करने लगा है। ये इतने अच्छे लग रहे हैं दिखने में और आपने देखा होगा कि कितने कम टाइम में बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन की भी नीड नहीं है क्योंकि हमने इसमें कम वेजीज डाली है। आप चाहें तो इसमें ज़्यादा वेजीज भी डाल सकते हैं, बट अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत ही सिंपल एंड ईजी रखा है, तो यहाँ पर हम इस तरह से आपको ये शेयर कर रहे हैं वीडियो। तो ये अब हमने इसको सर्विंग बोल में निकाल लिया है और जो इसमें हमने शुगर ऐड की है उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। पसंद आई हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो अब यहाँ पर देखिए हमने इसको गार्निश भी कर लिया है, थोड़ी सी मूंगफली भी डाल दी है, थोड़ा सा हरा धनिया भी हमने डाल दिया है और लास्ट में हम यहाँ पर इसमें डाल देंगे थोड़े से टमाटर ऊपर से और डाल देंगे गार्निशिंग के लिए। तो देखिए देखिए देखने में बहुत अच्छे लगने लगे। और last but not the least इसमें सेव और डाल दें, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो ये पोहे गर्मा गर्म बनकर तैयार हैं, इसे जल्दी जल्दी से खाइए गर्मा गर्म और इन्जॉय कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.